हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। बहुत सारे लोगों ने बोला कि भाई आ, आपके वीडियो नहीं आ रहे हैं रेगुलर, बहुत दिनों से आपने इस पर Roulette India पर वीडियो नहीं डाला है और Money is nothing पर भी नहीं डाला। दोनों ही कैसीनो के चैनल है मेरे, उस पर मैं कैसीनो की Psychology के बारे में बात करता हूँ, इस पर मैं ट्रिक और स्ट्रेटजी बताता हूँ। उसका कारण ये है कि मैं पिछले एक महीने से सोलो ट्रैवलिंग पर हूँ। मैं छः फरवरी को goa से निकला था, एक हफ़्ता मुंबई में रहा, मुंबई से फिर मैं कोलकाता चले गया, कोलकाता में मैं नौ दिन रहा। अब कोलकाता से मैं थाईलैंड आ गया, तो बैंकॉक में मैं एक हफ़्ता रहा। अभी मैं पटाया में हूँ और इसके बाद देखते हैं आगे कहाँ जाऊँगा। तो जब भी मैं goa पहुँचूँगा तो रेगुलर वीडियो आएंगे, पर ये सोलो ट्रैवलिंग की वजह से मेरे वीडियो नहीं आ रहे हैं। और बहुत सारे लोगों ने, जिनको ये पता है कि मैं इस समय थाईलैंड में हूँ, तो उन्होंने कहा कि अरे आप थाईलैंड में हो तो कैसीनो में एंट्री फ़ीस क्या है, या कैसीनो में गए क्या आप, या कितने कैसीनो हैं। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि बैंकॉक में कोई कैसीनो नहीं है, पूरे थाईलैंड में कोई कैसीनो नहीं है। थाईलैंड एक कंट्री है, बैंकॉक उसकी राजधानी है, और पटाया और फुकेट इसके दो बड़े शहर हैं। टूरिस्ट कंट्री है, पर कैसीनो बैन है यहाँ पर। तो पूरे थाईलैंड के अंदर किसी भी शहर में कोई जुए का अड्डा नहीं है, कोई कैसीनो नहीं है, लीगल तो नहीं है, ठीक है। तो एक तो ये बात हो गई। दूसरा, जब भी मैं goa पहुंचूंगा तो रेगुलर वीडियो डालूंगा। और क्योंकि क्या है ना, कुछ टॉपिक तो ध्यान में है, कई बार बहुत सारे लोगों ने सवाल किए हैं, वो सवाल के जवाब देने के ऊपर भी मैं वीडियो बना सकता हूँ, पर लगता है कि जैसे कि ठीक है यार, अभी ट्रैवलिंग कर रहे हैं, सीख रहे हैं, समझ रहे हैं। क्योंकि देखो क्या होता है ना, यात्राएं आपको सिखाती हैं। जब आप अकेले यात्रा करते हो तो आपका ही दिमाग होता है, आप गलतियां करते हो, सीखते हो, नए लोगों से मिलते हो, नए लोगों की चीज़ें समझते हो, तो वो सब चीज़ें तो इसलिए कई बार नहीं ध्यान हो पाता। पर फिर भी एक बहुत कॉमन कमेंट आया था, पिछले एक डेढ़ हफ्ते से आ रहा है कि कंपाउंडिंग के बारे में आपकी क्या राय है, किसी ने कंपाउंडिंग से एक लाख से पचास लाख बनाए, आप क्या कहते हो उनके बारे में, या और भी एक्स वाई जेड। मुझे नहीं मालूम किसने बनाए हैं, क्या बनाए हैं। मैं मैं अपना काम से काम रखता हूँ, तो मुझे ज़्यादा इस बारे में कोई आइडिया नहीं है। पर मुझे बड़ा हैरानी होती है पर्सनली। मैं ये नहीं कह रहा कि आप लोग झूठ बोल रहे हो या वो जिसने भी बनाए है वो झूठ बोल रहा होगा, पर अपने आप में कुछ डाउट सा होता है, कुछ अटपटा सा लगता है, क्योंकि आप एक लाख रुपए को कंपाउंडिंग करके पचास लाख बनाते हो और उसको आप पब्लिकली डिक्लेयर करते हो। तो आपको पता है कि अगर आप एक लाख से पचास लाख रुपए कमाते हो और उसको अगर आप ऑन पब्लिकली डिक्लेयर करते हो, तो हिंदुस्तान के अंदर जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है उसका जो कानून है, उसका जो लॉ है, इनकम टैक्स का जो रूल है, वो ये है कि अगर इंटरटेनमेंट के ज़रिए दस हज़ार से ऊपर कोई भी रकम, दस हज़ार से ज़्यादा की कोई भी रकम अगर कमाई जाएगी तो उस पर तीस परसेंट का टैक्स है, तीस परसेंट, और अगर सेस वगैरह मिला के लगभग लगभग तैंतीस परसेंट पड़ता है। अब आप एक बात समझो कि मैं यहाँ पर आकर ये बोलूँ कि जी मैंने पचास लाख रुपया कमाया, दस हज़ार रुपये तक की छूट है, दस हज़ार से ऊपर सीधा तीस परसेंट है, कोई फ्लैट नहीं है, मतलब फ्लैट है, कोई स्लैब नहीं है कि दस हज़ार से पचास हज़ार तक इतना और एक लाख तक इतना, दस लाख नहीं, दस हज़ार तक छूट है। आपकी लॉटरी लग जाए दस हज़ार की छूट है, आपका, आपने कोई कौन बनेगा करोड़पति में जीते, आपने किसी टीवी शो में जैकपॉट जीता, या आपने कोई जुए में जीता, कहीं पे भी जीता, अगर आपने किसी भी इंटरटेनमेंट के जरिए पैसा कमाया है, जुआ gambling जो है इंटरटेनमेंट टैक्स के अंदर आता है। देखो अनऑफिशियली आप कुछ भी करो, आप नहीं बता रहे हो, नहीं बता रहे हो, पर जो रूल है मैं वो आपको बता रहा हूँ। तो रूल ये है कि दस हज़ार रुपये तक की छूट है, दस हज़ार से ऊपर तीस परसेंट, सेस वगैरह में थर्टी थ्री परसेंट। अब सोचो कोई आदमी पचास लाख रुपए कमा रहा है एक लाख से और वो ऑफिशियली ये बात बोल रहा है, और क्योंकि ऑनलाइन में कमाया है, है ना, फिजिकल कैसीनो में तो नहीं कमाया कि कैश लेकर के आ गए। जैसे मैं ऑफलाइन कैसीनो में ही जाता हूँ, मैं दस हज़ार का तीस हज़ार बनाऊँ, दस हज़ार का पचास हज़ार बनाऊँ, दस हज़ार का पंद्रह हज़ार बनाऊँ, मैं नगद लेके जाता हूँ, नगद लेके आता हूँ, वो बैंक का कोई रोल ही नहीं है उसमें। जब तक मैं खुद ना डिक्लेयर करूँ कैसे पता लगाओगे आप, है ना। पर कोई आदमी ये कहता है कि जी मैंने ऑनलाइन में एक लाख रुपया डाल के उसको कंपाउंडिंग करके पचास लाख बनाया, मैं ये नहीं कह रहा कि वो गलत कह रहा है, पर मैं ये खुद हैरान हो रहा हूँ कि यार पचास लाख रुपए का अमाउंट अगर आप आके बैंक में हो या आए तो दस लाख से ऊपर तो इंडिया में बैंक का रूल है। एक बात ध्यान ध्यान रखना, आपके चाहे एक अकाउंट है या तीन अकाउंट है या दस अकाउंट है, अगर आपका दस लाख रुपए से ऊपर टोटल, क्योंकि अब ये पैन कार्ड और आधार कार्ड लिंक्ड है सब जगह, तो अगर आपका दस लाख से ऊपर साल का टर्नओवर होता है, ट्रांजेक्शन होती है अगर दस लाख से ऊपर की, तो बैंक को उस अकाउंट की डिटेल देनी होती है इनकम टैक्स को, ये रूल है, ठीक है। कोई आदमी कहता है जी मैं पैसा डाल के मैंने पचास लाख बना लिया, उसको कोई डर ही नहीं लग रहा, कोई चिंता ही नहीं है कि जी मेरा तैंतीस परसेंट टैक्स में कट जाएगा, कल को बैंक पूछेगा भाई साहब आपका कहाँ से आया ये पैसा। अगर आप अभी ऑनलाइन किसी भी वेबसाइट पर लगातार तीन चार बार यूपीआई कर दो, देख लो आपको बैंक से फ़ोन आ जाएगा, बैंक वाला बुला लेगा। तो आप खुद ठंडे दिमाग से सोचो कि मतलब मुझे, मैं ये नहीं कह रहा कि क्या है, पर मेरे को थोड़ा सा कुछ अटपटा सा लगता है कि यार पचास लाख रुपया आपके बैंक में आता है, थोड़ा थोड़ा करके आए चाहे एक साथ आए, चाहे वो सौ बार में आए चाहे वो एक बार में आए, एक साल के अंदर दस लाख से ऊपर पे तो इनकम टैक्स को इन्फॉर्म करना होता है, दस हज़ार से ऊपर तो इनकम टैक्स का रूल है कि तीस परसेंट टैक्स है। और आप पचास लाख रुपया कमा रहे हो कुछ महीनों में, बैंक में आ रहा है, आपको कोई टैक्स की चिंता नहीं, आप शो क्या करोगे इनकम टैक्स में, क्या शो करोगे पचास लाख रुपए कहाँ से कमाया है, सोर्स क्या है आपकी, सोर्स बतानी पड़ेगी ना। तो ये सब चीज़ें सवाल खड़े होते हैं। दूसरी बात, कंपाउंडिंग जो है, चार परसेंट ऊपर आठ परसेंट नीचे वाली कुछ ऐसे ही कुछ बताया था, चार परसेंट ऊपर बारह परसेंट नीचे, ऐसा कुछ लोगों ने लिख के भेजा था कि ये, मैंने कहा यार अगर चार परसेंट का प्रॉफिट रखना है और बारह परसेंट का लॉस रखना है, हालांकि मैं इसके खिलाफ हूँ, मैं चार परसेंट का लॉस बारह परसेंट के प्रॉफिट की बात करता हूँ कि हमेशा छोटे पैसे से बड़ा पैसा बनता है। पर मैं ये हैरान हो रहा हूँ कि अगर चार परसेंट का प्रॉफिट और आठ परसेंट या बारह परसेंट का लॉस उठाना है तो बारह परसेंट ही डिपॉजिट करो ना बॉस। अगर आपने आपने मान लो बारह परसेंट नीचे का आपने सौ रुपये जमा कराए और आपने सोचा कि एक सौ चार रुपये हो जाएंगे मैं आज बंद कर दूंगा, और अगर मान लो नहीं हुए और नीचे की तरफ गया तो अट्ठासी रुपये होते ही बंद कर दूंगा, मतलब बारह रुपये का घाटा होगा तो बंद कर दूंगा, चार रुपये का मुनाफा होगा तो बंद कर दूंगा। भाई जब बारह रुपये के घाटे पे बंदी करनी है तो बारह रुपये जमा कराओ ना, फिर फिर बाकी का अट्ठासी रुपये क्यों दाव पे लगा रहे हो? क्योंकि अगर खोपड़ी पे शैतान नाचा तो आपका तो पूरा पैसा अट्ठासी रुपये चले जाएगा। बात समझ रहे हो मतलब। और ये कितनी बेवकूफ़ी भरी बात है कि हम मतलब समझ लो आप कैसीनो को क्या कह रहे हो, आप कैसीनो को कह रहे हो तेरा तो मैं चार परसेंट लूंगा, भले ही तू ज़्यादा दे सकता है, और अपना मैं बारह परसेंट दूंगा। तो ये तो अपने आप में ही बड़ी एक अजीब सी स्ट्रेटजी है। बाकी आप लोग समझदार हो, देखो मैं कोई वो नहीं करता, मैं ज़्यादा मैं मेरे को ना मैं यूट्यूब पर इतना एक्टिव रहता हूँ, मैं सिर्फ अपने वीडियो बनाता हूँ, डालता हूँ और बात ख़त्म करता हूँ। तो मुझे जो लोगों के कमेंट आते हैं मैं तो उसके बिहाफ पे बात कर रहा हूँ। मैंने पर्सनली मैंने किसी का वीडियो नहीं देखा, ना मैं किसी के बारे में जानता हूँ, इसलिए मैं कुछ ज़्यादा डिटेल नहीं बता सकता। जो कमेंट के माध्यम से उन्होंने मुझसे पूछा है इंस्टाग्राम पे और टेलीग्राम पर, मैंने उसके माध्यम से आपको बताया कि ये ये चीज़ है कि अगर कोई भी आदमी, मैं नहीं कह रहा वो आदमी या कोई भी आदमी इतने लाखों रुपए जीतता है तो बैंक सवाल करता है आज की डेट में। अब ये पहले वाला इंडिया नहीं रहा कि कुछ भी हो रहा है कुछ भी चल रहा है, तो थोड़ा आप लोगों को भी ध्यान रखना पड़ेगा। तो बाकी कहते हैं ना कि अपनी अकल लगाओ, सुनी सुनाई बातों में मत आओ। चाहे वो मैं हूँ, मैं जो मर्जी यहाँ भाषण दे रहा हूँ, मैं भी जो बोल रहा हूँ उसको भी क्रॉस चेक करो, रैशनल बनो। ऐसा नहीं कि मैंने कुछ भी बोल दिया। इसी मैं तो कंपाउंडिंग के हमेशा खिलाफ हूँ। कोई एक आदमी ने अगर कंपाउंडिंग में कोई अचीव भी कर लिया तो वो एक आदमी ने किया ना, वो तो एक्सेप्शन केस हो गया, अपवाद हो गया। अपवाद का भी उदाहरण थोड़ी बनेगा, एक्सेप्शन एग्जाम्पल थोड़ी हो सकता है। अगर एक आदमी ने कंपाउंडिंग करके बना लिया तो क्या सारी दुनिया बना लेगी? कंपाउंडिंग बहुत रिस्की चीज़ है। कंपाउंडिंग की सबसे बड़ी समस्या ये कि एट्टी परसेंट ड्यूरेशन के बाद जाकर के उसका असर दिखना शुरू होता है। तो कंपाउंडिंग देखो ना, कंपाउंडिंग तो नेगेटिव में भी काम करती है। आप देखो, आप अपना कार लोन लेके देखो, शुरू में आपका प्रिंसिपल जरा से जाएगा, इंटरेस्ट ज़्यादा जाएगा। बाकी आप खुद समझदार हो, आपकी मर्जी। मेरा काम था कुछ कमेंट्स पर रिप्लाई करना, तो मैंने बता दिया। अब मैं जब goa पहुंचूंगा तो रेगुलर वीडियो डालूंगा। और जुड़े ले, जुड़े लेने के लिए थंग यार मैं ना यहाँ थाईलैंड लोगों के बाद, थाई लोगों से बात करके ना था था ज़्यादा निकल रहा है। <laughs> जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। और टेलीग्राम चैनल पर दो हज़ार सब्सक्राइबर करने के लिए थैंक यू। टेलीग्राम पर ये बेनिफिट होता है कि आप मेरे से पर्सनल चैट कर सकते हो टेलीग्राम और इंस्टाग्राम पर। यूट्यूब पर मैं ज़्यादा कमेंट नहीं पढ़ पाता और अभी मैं ट्रैवलिंग में हूँ, तो I hope you can understand. Okay, good bye, thank you.